गुड मॉरनिंग स्टूदेंस। बच्चों, आज हम एप ठित गधियाँश पढ़ेंगे। एप ठित गधियाँश कहलो या अभ बोधनम lift ना तो एप ठित गधियाँश या एप ठित अभ बोधनम पढ़ेंगे। बच्चो सबसे पहले हमी जानते हैं कि ए पठित गद्यांश या ए पठित अबोधनम क्या होता है देखो बच्चो ए पठित ए मने नहीं है पठित मने पढ़ा हुआ जो हमारा पढ़ा हुआ नहीं है जो हमने पनी पार्टिप उस्तक में नहीं पढ़ा है वह ही ए पठित गद हमें पहरा दे दिया जाता है कुछ रजना देबी जाती है कि घद्यांश को लिए दिया जाता हो प्रिशन दे जाते हैं अ only goals look at दॉन्दार नसरे के अंदर रिज़नी च्धिपय पर जिने ढूंड कर हमें लिखना होता है इंगलिस में इसको बोलेंगे अंजीम पैसेज ठीके बचो तो अब समझ में आया आपको ए पठित गद्यांश क्या होता है कि वो हमने पढ़ा नहीं है उसमें जो कोश्चन या प्रशन उसके अधार पर बने हैं उसके उत्तर या आंसर भी घृणिझाल उसको अपनी समझ से हमें डूंड कर डेख कर लिखना ऑकी एचसा बचों ये सोचें कि इसका कि इसका किस उद्दयांश सेriver में रखा गया यह रखा जाता है क्यूं है क्यों हमें गढ़ना एक क्योंकि इससे हमारी समझ देखी जाती है की हमारा भोध हमारी भुध्धि हमारी समझ कितनी चल रही है किस लेबल पर आ गई है क्योंकि हम उसको पढ़के समझेंगे तभी हम उसके प्रशनों के उत्तर दे पाएंगे हमारी समझ ने काम किया तो यह एपठीद गद्यांश या झाल तो यह सोथ में तैसे क्यों इस गारिये और जो आफे क्या रहां ने एक सीद्यार में गुशने कौछ आधी के समझना है फिर उसकी आंसर दे नहीं है तुस्तर देने यही पठित एपठित अब गोधनम या गध्यांश होता है इसकी परिभाशा यह को समझने के लिए हम यह उसकी परिभाशा पढ़ लेते हैं लुकेट बोड़ चिडर्ण कि एपठित गध्यांश दो शब्दों के मेल से मेल मतलब योग से बना है कैसे कैसे एप्लस पठित अब बतारे एमानी क्या होता जो मैंने आपको भी बताया ना सेन्या पर है कि एप्लस पठित एमाने बिना या नहीं पढ़ा हुआ यानि कि जो ह मा है या औठाक चैनी अपने मिफृ पुष्टक में नहीं पड़ा है मुझेे इसमें गंजनी परशन दिये जाते हैं या प्रशन निर्मान किये जातें आ परशन बनाये जाते हैं आव उनकिं आंसर Laboratory प्रशन परशन भीजमें सी बने हैं यही तो हुमारी समझ को देखा हमें धूंड़ कर हमें उतर देना होता है अब अपको समझ में आ गया होगा कि अपटिज घडेंश क्या होता है ठीक है थे अब करने और पढ़ने हैं तब ही आप उसको समझ भाएंगे आज आपका एपगित गध्यांज का टॉपिक या प्रकरण भी पूरा होता है